Hello everyone, my name is Riddhi. तो इस lecture में हम लोग Socio Cultural Reform Movements पढ़ने वाले हैं जो कि 20-20 50-50 Series का पार्ट है। ये course की डिटेल्स आप वेबसाइट विजिट करके ले सकते हो। ओके, तो इस lecture में हम लोग North India की जितनी भी रिफॉर्म मूवमेंट्स हुई थी और जो भी पर्सनालिटीज़ इन्वॉल्व थी ब्रिटिश इंडिया के टाइम पे या इनफैक्ट आज़ादी के बाद भी, वो सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पर पढ़ रहे हैं। तो हम इससे पहले ईस्ट इंडिया की जितनी भी रिफॉर्म मूवमेंट्स थी वो पढ़ चुके हैं, वेस्ट इंडिया की भी पढ़ चुके हैं, North India की अब हम पढ़ेंगे और North India के बाद साउथ इंडिया की पढ़ेंगे। तो अलग अलग रिफॉर्म मूवमेंट चली थी जिसमें से एक आ, सबसे इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी थी स्वामी दयानंद सरस्वती, जिनका टाइम था 1824 से लेकर के 1883 का। तो दयानंद सरस्वती जो है वो एक Indian philosopher, social leader, founder थे आर्य समाज के। आर्य समाज बेसिकली उनकी फ़िलासफ़ी पर बेस था कि एक ही भगवान होता है, आइडल वर्शिप वगैरह ये सब नहीं करनी होती है, और एक कास्टलेस और क्लासलेस सोसाइटी के बारे में बात करते थे। पर वो ये भी कहते थे कि जो भी वर्ण दिए गए हैं तो उन वर्णों के बेसिस पे जो भी वर्क का सेग्रीगेशन है वो ठीक है, but society all in all casteless और क्लासलेस होनी चाहिए। फिर धर्म परिवर्तन के बारे में भी यहाँ से बहुत सारी चीज़ें आई थी, प्योरिफिकेशन के बारे में भी आई थी। फिर ये ये भी कहते थे जो स्क्रिप्चर्स होते थे, जो हिंदू स्क्रिप्चर्स वगैरह थे वो ये नहीं मानते थे। वो ये कहते थे कि जो वेदास है वो ही प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ एक रिलीजियस टेक्स्ट है या फिर एक टेक्स्ट है जो कि जिसको आपको मानना चाहिए, और विमेन की एजुकेशन के लिए और इन सब चीज़ों में भी इन्होंने काफ़ी काम किया था। तो ऑल इन ऑल मैंने आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दिया कि जब आप अभी पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि इस इसमें हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं। इनफैक्ट आर्य समाज में भी हम क्या पढ़ने वाले हैं। तो इनके टीचर थे स्वामी विरजानंद, मथुरा से थे। इन्होंने एक सत्यार्थ प्रकाश एक बुक लिखी थी, light of truth, Swami Dayanand Saraswati ने। और ये जो बुक थी ये वेदास के ऊपर काफ़ी, इनकी फ़िलासफ़ी पर काफ़ी इन्फ्लुएंशियल टेक्स्ट, अच्छी अच्छा खासा टेक्स्ट था ये। और इन्होंने ह्यूमन बींग्स के क्या आइडियल्स होने चाहिए, क्या ड्यूटीज़ होनी चाहिए, इन सब चीज़ों के बारे में इन्होंने बात की थी। फिर आइडल वर्शिप, रिचुअलिस्टिक वर्शिप के आप बड़े बड़े अनुष्ठान वगैरह करते हो, रिचुअल्स वगैरह मानते हो, कर्म कांड, मूर्ति पूजा, ये सब चीज़ों को ये नहीं मानते थे। और ये कहते थे कि वैदिक आइडियोलॉजीज़ को ही आपको रिवाइव करना पड़ेगा और उन्हीं को ही मानना चाहिए। और पंद्रह सालों तक ये सच्चाई की तलाश में इधर उधर भटक रहे थे, आप कह सकते हैं तपस्वी की तरह ये रहे थे। विमेन के इक्वल राइट्स के लिए इन्होंने काफ़ी काम किया था, जैसे राइट टू एजुकेशन दिलाना उनको, और उस टाइम पर विमेन को इंडियन स्क्रिप्चर्स पढ़ने की आज़ादी नहीं थी, तो उस चीज़ को भी इन्होंने प्रमोट किया था कि विमेन को भी इंडियन स्क्रिप्चर्स पढ़ने देना चाहिए। फिर स्वराज के लिए सबसे पहले यही पर्सन थे जिन्होंने स्वराज के लिए कहा था कि इंडिया फॉर इंडियंस, मतलब कि इंडियंस के लिए ही इंडिया है। इस 1876 की बात होती है। और फिर बाद में ये कॉल जो है वो लोकमान्य तिलक ने भी ली थी। जो हमारे इंडिया के प्रेसिडेंट थे एस राधाकृष्णन, उन्होंने इस इनको मेकर्स ऑफ मॉडर्न इंडिया भी कहा था और श्री औरबिंदो घोष ने भी इनको यही कहा था। फिर कंटेम्प्रेरी रिफॉर्मर्स थे बहुत सारे इनके, जैसे कि केशव चंद्र सेन, ईश्वर ईश्वर चंद्र विद्यासागर, महादेव गोविंद रानाडे, देन देशमुख, बहुत सारे ऐसे इनके कंटेम्प्रेरी रिफॉर्मर्स थे, मतलब कि इनके टाइम के ये सब रिफॉर्मर्स थे। बाकी बहुत सारे इनके इंपॉर्टेंट फॉलोअर्स भी थे, वो आप यहाँ से पढ़ सकते हैं सारे फॉलोअर्स, जैसे मैडम कामा, देन स्वामी श्रद्धानंद, भगत सिंह, विनायक दामोदर सावरकर, भाई परमानंद वगैरह, आप सारे यहाँ से पढ़ सकते हो। तो इन्होंने जितने भी काम किए थे वो बाद में लाला हंसराज, पंडित गुरुदत्त, लाला लाजपत राय और स्वामी श्रद्धानंद ने आगे कैरी फॉरवर्ड किए थे। इन्हीं के काम जो भी थे उसी को ही आगे बढ़ाया गया था। तो इनकी बहुत सारी टीचिंग्स है जिसके बारे में हम यहाँ पर देखेंगे। सबसे पहले तो वेदास की अथॉरिटी जो है वो सुप्रीम अथॉरिटी ये मानते थे कि यही एक सच्चा सोर्स है धर्म का, और ये ये दिखाता है कि सुप्रीम लॉर्ड का रेलेवेंस ये बताता है। और साथ ही साथ जितनी भी जो भी नॉलेज है वो इसी में ही सबसे ट्रू फॉर्म में प्रिजर्व करके रखी गई है। बाकी सारे आप अगर संस्कृत प्रोसिडी, छंद वगैरह अगर आप देखते हो तो उसमें क्या है, बाकी सारे स्क्रिप्चर्स में ये कहते हैं कि ऑल्ट्रेशंस हो जाती है, बट वेदों में ऑल्ट्रेशन बिल्कुल नहीं की गई है। तो ये सबसे प्योरेस्ट फॉर्म है जो कि भगवान के द्वारा भी रिवील किए गए हैं, ठीक है। भगवान ने ही ये वेद बनाए हैं, तो इसी वजह से ये सबसे ज़्यादा अनकरप्टेड सोर्स है धर्म का। तो वेदा जो है एटर्नल ट्रूथ है, इंडिया का, इंडियाज़ रॉक ऑफ एजेस इसको कहा जाता है, और इसका स्लोगन है बैक टू द वेदास, इन्होंने स्लोगन दिया था। तो इन्होंने कहा था कि वैदिक लर्निंग को आपको रिवाइव करना पड़ेगा और वैदिक टाइम्स को आप छोड़ सकते हो, वैदिक लर्निंग को आपको रिवाइव करना चाहिए। और साथ ही साथ इन्होंने हिंदू स्क्रिप्चर्स को भी क्रिटिसाइज़ किया, जैसे कि पुराणों को। उनका जो विजन था वो ये था क्लासलेस कास्टलेस सोसाइटी, जो मैंने आपको ऑलरेडी बताया। और वो ये चतुर्वर्ण सिस्टम पर बिलीव करते थे कि फोर वर्णाज में जैसे वर्क का डिवीजन हो रखा है वो सब ठीक है। इन्होंने साइंस को प्रमोट किया था, ह्यूमंस को कहा था कि आपको अल्टीमेट ट्रूथ की तरफ जाना चाहिए, अल्टीमेट ट्रूथ की खोज में आपको निकलना चाहिए। और वेदास को देखो काफ़ी बार मिस इंटरप्रेट भी किया गया था, तो बहुत सारे कन्फ्यूजन्स थे वेदास के रिगार्डिंग, तो वो उस टाइम पर अराइज हुए थे। तो दयानंद सरस्वती ने उस टाइम पर कर्म और री इनकारनेशन का जो डॉक्ट्रिन है उसको एडवोकेट किया था कि पुनर्जन्म भी होता है, कर्मों में विश्वास करना चाहिए कि कर्म जो है आपके वापस आते हैं। और उन्होंने वैदिक आइडियल जो थे ब्रह्मचर्य को, उसको भी एम्फेसाइज किया गया था कि आपको भगवान की तरफ पूरा डिवोटेड रहना चाहिए और ब्रह्मचर्य को आपको अपनाना चाहिए, ये सब चीज़ों के बारे में बात की थी। तो उन्होंने जो छः दर्शन शास्त्र हैं, छः के छः उन्होंने एक्सेप्ट किए थे, जिसमें आता है संख्या, वैशेषिका, न्याय, योग सूत्रास ऑफ पतंजलि, पूर्व मीमांसा एंड वेदांता। ये अगर किसी का फिलॉसफी ऑप्शनल हो तो उसमें बहुत डिटेल में ये पढ़ाया जाता है, तो अगर आप में से किसी का फिलॉसफी ऑप्शनल होगा तो उसको बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा कि किसके बारे में बात हो रही है। तो बाकी जो भी मिडिएवल संस्कृत स्कॉलर्स थे वो उनकी बजाय ये जो है ये छः दर्शन शास्त्र को एक ओपोनेंट्स की तरह नहीं देखते थे, बट ये देखते थे कि हर एक जो ये दर्शन शास्त्र है, एक एक दर्शन शास्त्र ये अलग अलग एस्पेक्ट्स को दिखाते हैं, अलग अलग पर्सपेक्टिव्स को दिखाते हैं लाइफ के।
फिर यहाँ पर ये कहते हैं कि थ्री अटर्नल एंटिटीज़ है। सबसे पहले तो सुप्रीम लॉर्ड या परमात्मा, जो कि कभी भी ख़त्म नहीं हो सकते हैं, ये एटर्नल एंटिटी है। फिर दूसरे हैं जो हमारी आत्मा है, जीवात्माज या इंडिविजुअल सोल्स हैं, जो कि वास्ट है नंबर में बट इनफाइनाइट नहीं है। फिर तीसरे हैं प्रकृति या फिर नेचर, ये भी चलता जा रहा है, ये एटर्नल है। तो ये कहते हैं कि हिंदुइज्म जो है वो वेदास के फाउंडिंग प्रिंसिपल्स से जब डाइवर्ज आप होते हो तो उसको आप करप्ट हो जाता है हिंदुइज्म। तो इसी करेक्शन को बेसिकली करेक्ट करने के लिए इन सब चीज़ों को इन्होंने आर्य समाज फाउंड किया था। तो उन्होंने कहा था कि दस यूनिवर्सल प्रिंसिपल्स होते हैं, यूनिवर्सलिज्म का कोड इन्होंने कहा था, इसको कहते हैं कृण्वंतो विश्वर्यम। तो उन्होंने कहा था कि ये जो दस कोड है इसके बेस पर हम लोग वेदों को फॉलो करेंगे। इन इन प्रिंसिपल्स के बेसिस पे वो कह रहे थे कि जो पूरा विश्व है वो आर्यास के लिए एक अबोर्ड है, ठीक है, एक निवास है, एक स्थान है। तो आर्य समाज के बारे में हम थोड़ा सा पढ़ते हैं। सबसे पहले तो ये एक मोनोथीस्टिक हिंदू रिफॉर्म मूवमेंट थी जो कि ये मानती थी कि मतलब भगवान एक ही है, एक ही भगवान को आपको मानना चाहिए, आइडल वर्शिप वगैरह नहीं करनी चाहिए, और वेदास की अथॉरिटी जो है वो तो सुप्रीम रहेगी ही। ये दयानंद सरस्वती के द्वारा 1870 में फाउंड किया गया था। अब यहाँ पर क्या हो गया था, कैलकटा में जो आदि ब्रह्म समाज है उसमें कुछ फूट आ गई थी, तो उसकी वजह से जो आदि आर्य समाज नाम का ये जो आदि ब्रह्मवाद जो है, ये आदि ब्रह्मोइज्म, ये जो है ये एक नया वेरिएंट आया था जिसको हम आदि आ, बाद में आर्य समाज बोलते थे। तो ये जो है पंजाब में ये इस्टेब्लिश होने लग गया था उस टाइम पर। क्यों? क्योंकि पहले तो आदि ब्रह्म समाज चल रहा था। आदि ब्रह्म समाज में क्या हो गया था कि कुछ तो प्रॉब्लम्स होने लग गई थी, कैलकाटा में स्टार्ट हुआ था, फिर ये बाद में शिफ्ट हुआ पंजाब में, तो एक नए वेरिएंट के साथ ये शिफ्ट हो गया था। पर ये वेरिएंट जो था ये था आदि ब्रह्मोइज्म का ही वेरिएंट था, आदि ब्रह्म समाज का ही एक वेरिएंट था, बट इसका नाम बस आर्य समाज पड़ गया था और अब आज के टाइम पे भी हम इसको आर्य समाज के नाम से ही ज़्यादा जानते हैं। तो ये जो पहली आर्य समाज की यूनिट है वो बॉम्बे में फाउंड की गई थी 1875 में। तो इसका जो फॉर्मल फाउंडेशंस थे 1877 में लाहौर में दिए गए थे। अब ये तो रट्टे वाली चीज़ है बिल्कुल, इसमें मैं क्या बताऊँ। फिर दयानंद एंग्लो वैदिक जो स्कूल्स है वो सबसे पहले लाहौर में 1886 में इस्टेब्लिश हुआ था और इसमें वेस्टर्न एजुकेशन पर ज़्यादा एम्फेसाइज किया जाता था। फिर स्वामी श्रद्धानंद ने हरिद्वार में एक गुरुकुल स्टार्ट किया था 1902 में। अब हम बात करते हैं proselytisation activities and opposition of Samaj, ठीक है। तो uh, ये क्या होता है, सबसे पहले तो प्रोसेलिटाइजेशन का मैं आपको मतलब बता देती हूँ कि जैसे जो भी धर्म परिवर्तन होता है, जो मैंने आपको lecture की स्टार्टिंग में भी बताया था, कि जब भी आप किसी भी फेथ का को कन्वर्ट करने के बारे में बात करते हैं तो इसमें इसी से ये पूरा टॉपिक डील करता है। तो आर्य समाज जो है वो एक ऐसा पहला हिंदू ऑर्गेनाइजेशन था जिसने ये धर्म परिवर्तन जो है हिंदुइज्म में स्टार्ट किया था या इंट्रोड्यूस किया था, आप कह सकते हो। तो ये जो पूरा धर्म परिवर्तन के जितनी भी ये जो पॉलिसी चल रही थी, ये था कि लोगों का जो रिलीजन है या पॉलिटिकल बिलीफ है उसको कन्वर्ट करवा देना। तो एक अशुद्धि कैंपेन स्टार्ट हुआ था जो कि रिवर्स धर्म परिवर्तन स्टार्ट करा था, मतलब समझ रहे हो आप, तो कि आप जो भी आप अगर मान लो आपका धर्म परिवर्तन हो गया है तो इसको रिवर्स कर देना, वापस से आप अपने धर्म में ही आ जाओ। तो ये पूरा टॉपिक है कि प्रोसिलिटाइजेशन के जिसमें धर्म को आप परिवर्तन कर देते हो। तो ये इससे क्या हुआ था कि कम्युनल कम्युनलाइजेशन बहुत ज़्यादा स्टार्ट हो गया था सोशल लाइफ में नाइनटीन ट्वेंटीज़ में, क्योंकि ऑब्वियसली धर्म परिवर्तन की चीज़ें जब स्टार्ट हो रही है तो कम्युनलिज्म का टॉपिक तो अपने आप आ ही जाता है उसमें पिक्चर में। फिर एक रिवाइवलिस्ट मूवमेंट स्टार्ट होती है, तो ये एक रिवाइवलिस्ट ही था एक मूवमेंट आप कह सकते हो, एक फॉर्म में था बट कंटेंट में तो नहीं था। तो एक रिएक्शन था ये वेस्टर्न इन्फ्लुएंसेस का और एक रिफॉर्मिस्ट मूवमेंट भी थी। तो पंजाब में क्या हुआ था कि आर्य समाज को अहमदिया मूवमेंट काफ़ी अपोज करती थी। तो अहमदिया मूवमेंट के फाउंडर थे मिर्ज़ा गुलाम अहमद, जो कि ये जो थियोलॉजिकल डिस्प्यूटेशंस हो रहे थे समाज लीडर्स के साथ उसमें बहुत ही ज़्यादा एक्सटेंसिवली इन्वॉल्व थे। इनफैक्ट पंडित लेखराम जो है स्पेशली उनके साथ। तो यहाँ पर अहमदिया मूवमेंट और आर्य समाज मूवमेंट जो है बेसिकली आप कह सकते हो इनकी टक्कर चल रही थी। अब इस पूरी चीज़ को सिंह सभा ने अपोज़ किया था, जो कि अकाली दल के फोर रनर थे, उन्होंने भी आर्य समाज वाली चीज़ को पूरा अपोज़ कर दिया था। फिर इसके चलते 1883 का टाइम होता है जब स्वामी दयानंद सरस्वती को असासिनेट कर दिया जाता है, इनकी हत्या कर दी जाती है। अब इस सेटबैक के बाद भी आर्य समाज आज तक भी चलता आ रहा है। इनफैक्ट डीएवी स्कूल्स आप जितने भी देखते हो ना वो सारे आर्य समाजी स्कूल्स हैं। तो स्पेशली पंजाब में बहुत अच्छा खासा ये चलता आया था। जो अर्ली लीडर्स थे पंडित लेखराम, स्वामी श्रद्धानंद, वो उन्होंने आगे कैरी फॉरवर्ड किया था इन इन्हीं सब चीज़ों को। अब इनके कोर बिलीव्स क्या थे कि एक वन क्रिएटर गॉड में बिलीव करते थे, एक इनका सिलेबल था ओम, ठीक है, जो कि एक यजुर्वेद में भी मेंशन किया गया है। और ये मानते थे कि वेदास जो है वो एक इन, एक इनफॉलेबल अथॉरिटी है, ठीक है, और ये उपनिषद को और वैदिक फिलोसफी को रिस्पेक्ट भी करते थे। और जितने भी हिंदू रिलीजियस टेक्स्ट थे उन सबको ये रिजेक्ट करते थे, क्योंकि ये कहते थे कि ये ना प्योर वर्क्स नहीं है, मतलब कि भगवान ने ये नहीं दिए है, जबकि वेदास जो है वो तो भगवान ने खुद ने दिए हुए हैं, और हिंदू रिलीजियस टेक्स्ट तो बस एक टेक्स्ट है, मतलब कि हिस्टोरिकल फिगर्स थी कुछ, उन्हीं के बारे में ये कुछ कहानियाँ बताई गई हैं। इनफैक्ट वो जो रामायण और महाभारत जैसे एपिक्स हैं उनको भी यही कहते थे कि ये तो कुछ हिस्टोरिकल फिगर्स की लेजेंड्स हैं बस, और कुछ नहीं है। तो ये क्या है, जितने भी स्क्रिप्चुरल वर्क्स हैं उनको सबको ये रिजेक्ट करते थे, जैसे पुराना, बाइबल, कुरान, इन इनमें से किसी को भी नहीं नहीं मानते थे ये लोग। फिर आइडल वर्शिप को प्रोहिबिट करते थे कि ऐसी चीज़ नहीं होनी चाहिए, और जेन्युइन नॉलेज पर फोकस होना चाहिए और नॉलेज का मतलब सिर्फ भगवान है और वेदास में ही सारी नॉलेज जो है वो भर रखी है, ये सारी चीज़ों में ये बात करते थे। और हर किसी को ट्रूथ के पाथ पर जाना चाहिए और जो चीज़ गलत है या जो चीज़ सच नहीं है उसको आपको हटा देना चाहिए, त्याग देना चाहिए। और जो प्राइम ऑब्जेक्टिव था आर्य समाज का वो ये था कि आप सारी दुनिया का भला करो और फिजिकल, स्पिरिचुअल, सोशल प्रॉस्पेरिटी जो है हर किसी के लिए अचीव करो। फिर 1887 का टाइम आता है जब लाहौर में एक देव समाज नाम की एक रिफॉर्मिस्ट मूवमेंट स्टार्ट हो जाती है जो कि शिव नारायण अग्निहोत्री के द्वारा फाउंड की जाती है, जो कि एक ब्रह्मो फॉलोअर भी थे। अब देव समाज जो कि नाम से आपको समझ में आना चाहिए कि देवों का समाज, मतलब कि डिवाइन सोसाइटी, तो ये एक ऐसी सोसाइटी थी जिसमें बहुत ही आइडियल सोशल बिहेवियर पर ये लोग फोकस करते हैं कि सब अच्छा अच्छा होना चाहिए, कि इंसान को ब्राइब नहीं लेनी चाहिए, रिश्वत नहीं लेनी चाहिए, और ये जो नशीली चीज़ें हैं, इंटॉक्सिकेंट्स हैं, नशीले पदार्थ हैं या फिर नॉन वेजिटेरियन फूड है, इन सबसे दूर रहना चाहिए, इन सबको आपको अवॉइड करना चाहिए, और जितने भी वायलेंट एक्शंस हैं या फिर आप हिंसा कर रहे हो, इन सब चीज़ों से भी आपको दूर रहना चाहिए। मतलब सारी चीज़ें अच्छी अच्छी होनी चाहिए, प्यार मोहब्बत से रहना चाहिए, ये मेन बात थी यहाँ पर। अब ये लोग इस चीज़ पे भी फोकस करते थे कि सोल की एटर्निटी पे फोकस करते थे, कि गुरु की सुप्रीमेसी पे फोकस किया जाता था और अच्छे काम आपको करते रहना चाहिए, ये सब बारे, बारे में बात करते थे। इनफैक्ट अग्निहोत्री की एक बुक भी है देवशास्त्र, जिसमें उन्होंने अपनी ये सारी टीचिंग्स को कंपाइल करके दे रखा है बस। फिर नेक्स्ट है servants of the people society, Lok Seva Sevak Mandal. ये लाल लाजपत राय के द्वारा 1921 में लाहौर में फाउंड की गई थी और ये सोसाइटी जो है initially Tilak school of politics के साथ स्टार्ट की गई थी। और ये इसका मेन एम ये था कि पॉलिटिकल फील्ड में लोगों को और ट्रेन किया जाए, ठीक है, जो ऑलरेडी पॉलिटिकल फील्ड में काम कर भी रहे हैं उन लोगों को और ट्रेन किया जाए। और ये जितने भी नेशनल मिशनरीज़ थे जो कि इंडिया के सर्विस में काम करना चाहते हैं उन सबको ट्रेन कर रहे थे। अब ये जो पूरी ऑर्गेनाइजेशन थी, ये जो servants of the people society है, ये पार्टीशन के बाद दिल्ली में शिफ्ट हो गई थी, ठीक है। और लाला लाजपत लाला अचिंत राम के रेजिडेंस से ही फिर ये ये लोग काम कर रहे थे, वहीं से फंक्शन कर रही थी ये पूरी ऑर्गेनाइजेशन। तो आज भी इंडिया के बहुत सारे पार्ट्स में इसके ब्रांचेस देखे जाते हैं। इनफैक्ट फार्मर्स, आर्टिसंस के लिए रूरल एरियाज़ में ये लोग काम करते हैं, उनके प्रोडक्ट्स बेचते हैं और साथ ही साथ उनको सिटीज़ में भी सर्विसेज ये लोग प्रोवाइड करते हैं। एजुकेशन, फैमिली हेल्थ कैंपेन जैसी चीज़ों में भी ये इन्वॉल्व है। एंड लाल बहादुर शास्त्री इसके एक लाइफ लॉन्ग मेंबर रहे थे सोसाइटी के। फिर नेक्स्ट है Radha Swami movement Agra, nine eighteen sixty one की मूवमेंट होती है। राधा स्वामी जो है उसको आपको नाम से पता लगा रहा है, राधा के स्वामी, ठीक है, मतलब राधा और स्वामी मतलब लॉर्ड। तो राधा स्वामी जो है एक स्पिरिचुअल ट्रेडिशनल फेथ है जो कि शिवदयाल सिंह तुलसी राम जिनको कहते हैं उनके द्वारा फाउंड किया गया था। तो ये जो टर्म है राधा स्वामी, ये इसका नाम ही यही है कि राधा और स्वामी। तो इस इनमें भक्तिज़्म के एलिमेंट्स नज़र आते हैं कि एक सुप्रीम बीइंग होते हैं, सारे रिलीजन इक्वल होते हैं, एक ही सुप्रीम गॉड होते हैं और जिस जिन सुप्रीम गॉड को पाने के लिए आपको एक जीते जागते गुरु की ज़रूरत होती है जो आपको एक सही पाथ पे गाइड करता है। बेसिकली ये है इस पूरी मूवमेंट का सार, ठीक है। टेम्पल्स वगैरह में ये लोग बिलीव करते नहीं है, तो ये कहते हैं कि एक सुप्रीम बीइंग है, सारे रिलीजन इक्वल है, गुरु की सुप्रीमेसी में ये लोग मानते हैं, सत्संग, सिंपल सोशल लाइफ फॉलो करना, ये सब चीज़ों में ये चलते हैं। तो शिव दयाल सिंह और सर बच्चन की जो राइटिंग्स हैं इनमें आपको राधा स्वामी की बजाय सतनाम टर्म जो है वो यूज़ होता दिखेगा। तो राधा स्वामी की जो फेलोशिप है और जो सेक्ट है उसमें बहुत सारे गुरुज फीचर किए गए हैं जो कि पूरी दुनिया के अलग अलग पार्ट से लिए गए हैं। तो राधा स्वामी के लिए जितने भी राधा स्वामीज हैं उन सब के लिए एक लिविंग गुरु जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो कि आपको स्पिरिचुअल लाइफ की तरफ गाइड करता रहेगा। फिर नेक्स्ट है Sarala Devi Chaudhurani, सरला घोषाल इनको कहते हैं। 1872 से 1845 तक का इनका टाइम होता है। ये बेसिकली एजुकेशनिस्ट थी, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट थी, जिन्होंने Bharat Stree Mahamandal फॉर्म किया था, फाउंड किया था इलाहाबाद में 1910 में। तो बेसिकली ये अपने हस्बैंड को हेल्प कर रही थी ताकि वो, उनका एक उर्दू वीकली चलता था हिंदुस्तान, उसको एक नेशनलिस्ट उर्दू वीकली था, उसको एडिट करने में ही अपनी हस्बैंड की हेल्प कर रही थी, जो कि एक बाद में इंग्लिश पीरियोडिकल में कन्वर्ट कर दिया गया था। इनफैक्ट गांधी जी ने भी उनकी पोएम्स को और राइटिंग्स को अपनी स्पीचेस में काफ़ी बार यूज़ किया है। इनफैक्ट यंग इंडिया में भी उन्होंने यूज़ किया था इनकी राइटिंग्स को। फिर 1920 में यंग इंडिया ने बहुत सारे ऐसे लेटर्स पब्लिश किए थे जो कि लाहौर पर्दा क्लब की उनकी मेंबरशिप के साथ कंसर्न्ड भी थे। और गांधी के वर्ड्स में अगर हम कहें तो वो ये कहते हैं, you will you still continue to haunt me even in my sleep, no wonder Pandit ji calls you the greatest Shakti of India. मतलब कि वो ये कहते थे कि आप अभी भी मुझे नींद में परेशान करते हैं, कोई आश्चर्य नहीं है कि पंडित जी आपको भारत की सबसे बड़ी शक्ति कहते हैं, ठीक है। तो इनका एक ही बेटा था, जो ये पर्सन है Sarala Devi Chaudhurani, इनका एक ही बेटा था दीपक, जो कि जिनकी शादी गांधी जी की जो ग्रैंड डॉटर है राधा, इनके साथ की गई थी। तो इनकी ना एक ऑटोबायोग्राफी है जीवनर झरा पत, तो ये जो है वो एक देश जो कि एक बंगाली लिटरेरी मैगज़ीन है उसमें सीरियलाइज़ की गई थी और इसको बाद में इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया था, जिसको ट्रांसलेट किया था सिक्ता बैनर्जी ने, और इसका नाम था the scattered leaves of my life. 2011 का ये वर्क था। अब सिंस हमने भारत स्त्री स्त्री महामंडल इलाहाबाद इसकी बात की है तो ये भी देख लेते हैं। तो वुमेन की ऑर्गेनाइजेशन थी जो कि Sarala Devi Chaudhurani अगेन उनके द्वारा फाउंड की गई थी। नेशनल लेवल वुमेन ऑर्गेनाइजेशन थी जिसने फीमेल एजुकेशन को भी प्रमोट किया था, जो कि उस टाइम पर काफ़ी डेवलप तो बिल्कुल भी नहीं थी, इनफैक्ट काफ़ी स्ट्रगल हो रहा था फीमेल को एजुकेट करने में। तो विमेन की ओवरऑल सिचुएशन ही ख़राब थी, तो ओवरऑल सिचुएशन ऑफ विमेन इसको इम्प्रूव करने में इनका काफ़ी बड़ा रोल था, Bharat Stree Mahamandal का रोल था, ठीक है। तो इस lecture में हम लोग इतना ही पढ़ेंगे।
नेक्स्ट lecture में हम लोग बाकी की जो North India की मूवमेंट्स है उसको डिस्कस कर लेंगे। This is our website Synopsis I A S dot com. यहाँ पर आप जाओगे तो फ्रंट पेज पर ही आपको ये 20-20 50-50 series मिल जाएगा कोर्स। इसमें बेसिकली हम लोग 70 सबसे इंपॉर्टेंट Topics जो है Prelims के लिए वो सारे हम यहाँ पर पढ़ते हैं। तो जो भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए अब आपको अबाउट दिस Topics, और वो आप यहाँ से ले सकते हो। इनफैक्ट काफ़ी अच्छा खासा हिट रेट है इस पर्टिकुलर कोर्स का। एंड देखो, अगर जो भी लोग परचेज़ कर रहे हैं ठीक है, जो परचेज़ नहीं भी कर रहे हैं उनके लिए ये कोर्स कंटेंट है, पूरा सिलेबस है, जो इनको ये वो Topics हैं जो कि जिसमें से UPSC हर साल क्वेश्चन पूछता ही पूछता है। मतलब अगर आप कोई भी साल का पेपर उठा के देख लो, UPSC ने यहाँ से क्वेश्चंस पूछे ही होंगे डेफिनेटली, ठीक है। तो यहाँ ये आपको टॉपिक आप डाउनलोड करके रख सकते हो, कॉपी पेस्ट करके रख सकते हो, और ये आपको प्रिपेयर करने हैं। मैप्स बिल्कुल छोड़ के मत जाना प्लीज़, इंपॉर्टेंट है काफ़ी, ये सारे Topics इंपॉर्टेंट है, हर साल क्वेश्चंस पूछता है, तो प्लीज़ आप कर जाना अगर जो लोग परचेज़ नहीं कर रहे, जिनके पास अभी टाइम है खुद से प्रिपेयर करने का। जो परचेज़ कर रहे हैं तो I would recommend कि आपको परचेज़ करना चाहिए, बाकी आप देख सो, देख लो अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से। So that's all for today and thank you for watching the lecture.